मैंने आटे की चक्की चलाई, मैंने साइकिल के पंचर लगाए, मैंने तेल की फैक्ट्री में काम किया, मैंने टीन की फैक्ट्री में काम किया। मुझे लगा कि अगर लंबी रेस में जाना है तो छोटी छोटी लालचों से बचना पड़ेगा। फिर मैं एनएसडी में भरता रहा, तीन साल भरा मैंने, नहीं हुआ मेरा तीनों साल है। मुझे एक बात का पता है कि जिसके अंदर जिद होगी ना वो जरूर पूरा होगा साला। मेरा नाम Yashpal Sharma है, पता नहीं जानते होंगे या नहीं जानते होंगे तो भी मैं बता रहा हूं, क्योंकि नाम कैसे करना है ये भी तो एक नाम मतलब काम है ना। तो मैं Yashpal Sharma, हिसार छोटा सा एक जगह है Haryana में, वहां पैदा हुआ हूँ। फोर्थ क्लास कर्मचारी थे, बीस क्वार्टर थे ऐसे। बचपन में जो गेम आज के बच्चे नहीं खेलते वो सारे खेले हमने। शिटापू क्या, लंगड़ी टांग क्या, लुकम छिपाई क्या, बंटे क्या, और ताश की डिब्बियाँ क्या, और सिगरेट की डिब्बियाँ क्या, और सब कुछ, गुटक क्या, मतलब इमली की, सब कुछ खेला हूँ, सब कुछ किया हूँ। मतलब बड़ा रिच बचपन था मेरा, पैसे से नहीं लेकिन बहुत रिच था। क्या नहीं किया, बकरियां, गाय, भैंस, ये चराना, गोबर, लकड़ी, सब कुछ किया मैंने। डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तमस वगैरह देख करके मैं बड़ा हुआ हूं। डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तमस, कथा सागर वगैरह, जो मालगुड़ी डेज, तो मेरे दिमाग में ना एक्टिंग का कुछ अलग परिभाषा था। मुझे करना है तो ये करना है, ये अच्छा क्या करना है शायद नहीं पता था, लेकिन क्या नहीं करना है वो पता था। लेकिन क्या नहीं करने के चक्कर में मैं सब कुछ कर डाला। मैंने आटे की चक्की चलाई, मैंने साइकिल के पंचर लगाए, मैंने तेल की फैक्ट्री में काम किया, मैंने टीन की फैक्ट्री में काम किया जहां पत्थर उसमें हाथ कट जाते थे। मैंने किसी के किराने की दुकान पे काम किया, मैंने किसी के घर पे बर्तन वर्तन मांजने, झाड़ू पोछा का काम किया। मैंने सब कुछ करके छोड़ता गया, ट्यूशन पढ़ाई वगैरह वगैरह बहुत कुछ किया। लेकिन ऐसा लगता था कि यार ये मैं क्या कर रहा हूँ, मजबूरी है क्या, मतलब हाँ घर का। मुझे लगा कि अगर लंबी रेस में जाना है तो छोटी छोटी लालचों से बचना पड़ेगा। तो वो छोटे छोटे लालच थे। मैं चांदी का काम, हाँ चांदी की पजेबें बनाते थे हम, तो तीन सौ रुपये महीना से शुरू हुआ था, बाद में पंद्रह बीस हज़ार रुपये महीना मिलने लगा था, फैक्ट्री टाइप का था। तो मैंने अखबार में पढ़ा कि जी अंधा युग नाटक है दिल्ली में, कमानी में, और उसमें नसीरुद्दीन शाह है। तो मैंने अपने दोस्त को बोला, धर्मवीर को, और दोनों ने चुपके से बस पकड़ी और दिल्ली पहुंच गए। और हमने वो नाटक देखा। उसके बाद पंद्रह नाटक थे, तीन हो चुके थे, बाकी सारे बारह नाटक देखे हमने। और मैंने वहाँ ग्रुप ज्वाइन कर लिया। मैं घर गया ही नहीं, चिट्ठी लिख दिया, क्योंकि फ़ोन तो थे नहीं, चिट्ठी लिख दिया कि मेरी चिंता मत करना, मैं आ जाऊँगा। और मैंने चिल्ड्रन थिएटर ज्वाइन कर लिया और चार महीने रहा। तब पता चला कि एनएसडी नाम की एक चीज़ है, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा।
मैं वापस आ गया, फिर से काम शुरू कर दिया। फिर से मैंने एमए में एडमिशन ले लिया। एमए में एडमिशन इसलिए लिया, एमए इंग्लिश में, इंग्लिश में <laughs> इसलिए लिया कि मैं ताकि नाटक कर पाऊँ। प्रिंसिपल ने बोल दिया था आपको सिर्फ नाटक करना है, क्लास अटेंड मत करना, फीस भी मत दो, कुछ मत दो, बस नाटक करना है हमारे लिए। तो मैंने ले लिया था एडमिशन। तो फिर मैं एनएसडी में भरता रहा, तीन साल भरा मैंने, नहीं हुआ मेरा तीनों साल है। कभी तो मेरे पास आया ही नहीं, आया तो इंटरव्यू में रह गया। एक बार इंटरव्यू में रहा तो उसके बाद चालीस दिन की वर्कशॉप हुई, तब भी नहीं हुआ। फिर मेरा Indian theatre MA drama Chandigarh में हो गया। एक साल बाद एनएसडी में भी हो गया। मुझे लगा था क्या करनी तो है एनएसडी, जिद थी अंदर एक, और मुझे एक बात का पता है कि जिसके अंदर जिद होगी ना वो जरूर पूरा होगा साला, कुछ भी हो चाहे। एनएसडी में था, मुझे चिल्ड्रन थिएटर करना था। मुझे लगता है कि चिल्ड्रन थिएटर बहुत ज़रूरी है आज के ज़माने में, लोगों को इनिशिएटिव लेना चाहिए, सरकारों को भी, कि बच्चों को थिएटर सिखाएं, बहुत ज़रूरी है। तो मैं उस वक्त इसी जुनून में था कि Haryana में जाकर थिएटर करूंगा बच्चों के साथ, स्कूलों में जा जा करके। अचानक रिपर्टरी में, एनएसडी रिपर्टरी में पता लगा कि मैं अच्छा एक्टर हूँ, पर अखबारों ने बताया, दोस्तों ने बताया। तो मुझे लगा यार एक्टिंग करनी चाहिए, और एक्टिंग करूँगा तो मैं थिएटर नहीं कर पाऊँगा, ये वाला मतलब चिल्ड्रन थिएटर नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि वहाँ तो या तो मैं टीचिंग करूँगा या डायरेक्ट करूँगा या वर्कशॉप करूँगा, पढ़ाऊँगा, कर नहीं पाऊँगा कुछ। तो मुझे लगा कि एक्टिंग करनी चाहिए भाई। फिर मुझे लगा कि एक्टिंग ही करनी है तो बेटा दो सौ लोगों के सामने क्यों, दो सौ करोड़ के सामने जाते हैं। बस बोरिया बिस्तर उठाया, पश्चिम एक्सप्रेस पकड़ी, बॉम्बे, कभी ना आने के लिए। लेकिन वहाँ जा कर के भी कोई आसान तरीका नहीं था। बहुत कपड़े फाड़े अपने, क्योंकि रोल जो मिलते थे मुझे करने नहीं थे वो। डेली सोप तो करना ही नहीं थे, मैंने सब मना किया, भूखा मर रहा था मैं। डेली सोप में मेन रोल मिला था सुधीर मिश्रा का, फर्ज नहीं किया मैंने। मैंने कहा सर मुझे फिल्म करनी है। सुधीर मिश्रा ने बाद में मुझे राम गोपाल वर्मा से मिलाया, राहुल रवैल से मिलाया, अर्जुन पंडित शूल और ये पुकार वगैरह सुधीर मिश्रा ने दी, Hazaaron Khwaishein Aisi, ये साली ज़िंदगी, ये करीना कपूर वाली कौन सी थी, तो बहुत चमेली, बहुत सारी फिल्में सुधीर मिश्रा की वजह से। तो इस ऐसे काम आ, हर जगह हाँ करना भी ठीक नहीं है, मना करना भी आना चाहिए, और वो भी विपरीत परिस्थितियों में। जब आपके पास पैसा है तो आप मना कर ले तो कोई बड़ी बात नहीं है, जब आप भूखे मर रहे तब मना करके दिखाओ। नहीं करना तो नहीं करना, जिद है। लेकिन भाई साहब ये आप कॉपी मत करना, हर किसी के बस की बात नहीं है ये। तो आपकी जो परिस्थितियाँ हो, खाम खा अपने पिताजी मम्मी से मेरी मतलब लड़ाई करवा दो कि यशपाल जी ने बताया था, तो मैं तो मेरे जैसों की बात कर रहा हूँ जो लकड़ी और कंबल लेके जो निकल पड़े हैं। जिद बहुत जरूरी है किसी भी चीज के लिए।
फिल्म बनानी है एक, और ऐसी बनानी है जो दुनिया देखे। दादा लक्ष्मी फिल्म का नाम है, बायोपिक है एक फोक आर्टिस्ट की, आज से डेढ़ सौ साल पुरानी टाइम की। उस टाइम पे ना कोई प्लास्टिक की टंकी चाहिए, ना कोई रोड चाहिए पक्की सड़क, ना सीमेंट चाहिए, ना ये चाहिए, ना कोई गाड़ियां चाहिए, ना कुछ कच्चे मकान चाहिए, सब कुछ चाहिए। ये वाली चीजें जो आजकल नहीं मिलती, लेकिन मैंने ढूंढी, मैंने की। नेशनल अवार्ड मिला अभी, राष्ट्रपति जी देंगे अभी इकतीस तारीख को। तो जिद थी एक फिल्म बनानी है यार, ऐसी बनानी है कि मतलब इजी वे नहीं चाहिए, आसान तरीके, जुगाड़बाजी, यार इसको ऐसे कर लो तो ऐसे हो जाए, नहीं, पूरी रिसर्च, पूरा सब कुछ Lagaan से सीखा था, Lagaan फिल्म से। बहुत मेरे जिंदगी में बड़ा एक हिस्सा है Lagaan। बस दोस्तों यही बस मैं कहने वाला था, जो कि मेन बात थी कि जिद जरूरी है, पैशन जरूरी है, जुनून जरूरी है, आग जरूरी है अंदर आपके होना, ताकि जो भी काम करो इनके बगैर कुछ नहीं। अगर आप कोई नाटक कर रहे हैं, आप कोई फिल्म कर रहे हैं, आप कोई रोल कर रहे हैं और आपको आसानी से नींद आ रही है ना, लापरवाही वाली, तो आप गलत हैं, नहीं आती नींद। इसीलिए अनकंफर्टेबलनेस चाहिए।
अगर आप इस टॉक के एंड तक पहुंच चुके हैं तो मैं आपको Josh Talks का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूं, जिससे मैं काफ़ी देर से जुड़ा हुआ हूं और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं। Josh Talks ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है जोश स्किल्स। अब वो नया नहीं रहा, काफ़ी टाइम से है, लाखों लोग उसको अब यूज़ करते हैं। और जोश स्किल्स पे आप अपनी ज़िंदगी के लिए कोर्सेज ढूंढ सकते हैं। वो कोर्स नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे, वो कोर्सेज जो आपकी ज़िंदगी में आपको कैसे जीना चाहिए वो सिखाएंगे। मैंने खुद जोश स्किल्स पे बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं, पब्लिक स्पीकिंग पे, इमोशनल क्राइसिस कैसे हैंडल किया जाए, अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाए। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। आज ही डाउनलोड करें जोश स्किल्स का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।